हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने लीगल चैनल में। मैं हूं advocate sunny sharma. दोस्तों, आज की इस वीडियो में जो चीज मैं आपको मैट्रिमोनियल पर समझाने वाला हूं वो हर एक व्यक्ति को देखना बहुत जरूरी है, उन फैमिलीज को देखना बहुत जरूरी है जो कि इन सब चीजों में फंसे हुए हैं। और इवन मेरे पास कई सारे लोग ऐसे आते हैं जो कि अपनी बात बताते बताते रोने लग जाते हैं, उन्हें देख के दुख भी बहुत होता है। और कई बार वो बहुत दूर दूर की सिटीज से भी होते हैं, यानी कि बहुत दूर दूर, मतलब आप यकीन नहीं मानेंगे हजार, दो हजार, ढाई हजार किलोमीटर दूर से भी होते हैं और पीड़ा लेके आए होते हैं, अपनी बात बता रहे होते हैं कि भाई हमने कुछ नहीं किया, अभी कुछ ही टाइम हुआ मैरिज को और हमारे साथ इतना सब कुछ हो गया। उन्हें ऐसा लग रहा होता है सब स्पॉइल हो गया और अपनी बात पूरी बता भी नहीं पाते। कुछ लोग ऐसे भी आते हैं जो कहते हैं सर हमारे साथ इतना गलत हुआ, अभी तो हमें बस कुछ करना है, अभी मैं ऐसा बैठना नहीं है। यही हमारा विजिट का कारण भी है। दोस्तों, ये तो हो गया कि आप क्या सोच रहे हैं। अब सोचना और करना दो अलग-अलग बातें होती हैं। एक तो होता है कि आप सोचते रहे। अब मैं आपको कुछ प्रैक्टिकल एग्जाम्पल ऐसे बता रहा हूं जो भी रिसेंटली मेरे सामने आए। यानी कि देखो, आप एज ए हस्बैंड फैमिली अगर किसी गलत केसेज में फंसे हुए हैं तो इससे बाहर आप निकलना चाहते हैं। निकलने के लिए आपको तरीका बता दिया गया कि भैया ये तरीका है। अब आप इन चीजों से बाहर निकलना चाहते हैं। देखिए, अभी मैं आपको एक एग्जाम्पल बताता हूं, I think Gujarat state का है। वहां पर एक लड़के ने काफी पहले मेरे से बात करी और पूछा, मेरे पर और मेरी फैमिली पर इतने इतने झूठे केस हो रखे हैं, मैं इससे बाहर कैसे आ सकता हूं और मैं अपनी तरफ से लड़की वालों पर क्या-क्या कर सकता हूं। उनको सारी चीजें विस्तार से बता दी गई कि भाई आप ये ये चीजें अपनी तरफ से कर सकते हैं। अब ये सब चीजें जानने के बाद उसने क्लैरिटी लेने के लिए दोबारा कॉल किया कि सर कुछ क्वेश्चन हैं बताओ आंसर, कुछ क्वेश्चन हैं बताओ आंसर। दो तीन बार चीजों को कंफर्म किया। कंफर्म करने के बाद वो लड़का चुपचाप बैठ गया, रीजन उसको पता होगा। और चार पांच महीने के बाद वो इस नतीजे पे पहुंचा कि हाँ मुझे स्टेप लेना है, यानी वो फोर टू फाइव मंथ्स उसने वेस्ट करे पहले। अब जब इस नतीजे पे पहुंचा कि मुझे कुछ करना है और किया गया, तो करने के बाद एग्जीक्यूशन के टाइम पे आनाकानी करने लगा, बोला ऐसे नहीं ऐसे होना चाहिए था, और मुझे तो लगा ऐसे नहीं ऐसे होगा तो मैं करूंगा, यानी कंडीशंस अपनी। खैर, अभी तक उस चीज का एग्जीक्यूशन हुआ नहीं है। एक और रिसेंट मामला मेरे सामने आया जहां पर लड़का और लड़के के परिवार वाले बहुत ज्यादा प्रताड़ित थे। प्रताड़ित होने के बाद वो आते हैं, अपनी सिटी के हैं। पिताजी कहते हैं जी मेरे को इतना इतना ऐसे ऐसे हम लोग को परेशान कर दिया, इतना सब कुछ उन्होंने केसेस कर दिए, ये कर दिया, वो कर दिया, अब तो कैसे भी करके हमें अपनी तरफ से कोई एक्शन लेना है और उनको यहाँ पे बुलाना है ताकि उनको भी पता चल सके कि भैया चीजें क्या होती हैं और लिटिगेशन क्या होती है। उनको सारी चीजें समझाई गई कि जी देखो ऐसे होगा, ऐसे होगा, ऐसे होगा, ऐसे ऐसे करके आप ये काम कर सकते हैं, आपके भी अपने लीगल राइट है, आप उनका एग्जीक्यूशन कर सकते हो ना, ठीक है।
जब सारी चीजें बिल्कुल रेडी हो गई और हम कोर्ट में केस दर्ज करने वाले हैं, उससे जस्ट पहले आकर के कहते हैं कि आप इसको ऐसे मत करो। क्यों मत करो, मैं आपको उसका रीजन बताता हूं। हम मेडिकल नहीं करवाएंगे क्योंकि हमें डर लगता है, हम पुलिस में कंप्लेंट रिसीव नहीं कराएंगे क्योंकि हमें रिस्की लगता है। आप ऐसा करो, जो हम कह रहे हैं वो चीज इसमें लिखो और उसके बाद केस को दर्ज करो। अब आप लोग सोचिए क्या यह पॉसिबल है? आदमी, इंसान आज के समय क्या चाह रहा है? लड़के वाले जो अधिकतर होते हैं, हस्बैंड फैमिली जो फंसी हुई है, उनकी मेंटेलिटी मैं आपको बता रहा हूं। हो सकता है सब ऐसे ना हो क्योंकि कुछ तो बहुत बोल्डली भी आते हैं, लेकिन अधिकतर के साथ यही हो रहा है। वो बैठना कंफर्ट जोन में चाहते हैं, रिस्क एक परसेंट नहीं लेना चाहते, लेकिन रिजल्ट वो चाहते हैं जो मैं अपने वीडियोज में बताता हूं। ये कैसे पॉसिबल हो जाएगा? क्योंकि एक्शन तो आप वो चाह रहे हो जो आप सोच रहे हो, जैसा आप चाह रहे हो वैसा एक्शन हो, और रिजल्ट आप वो चाह रहे हो जो मैं बता रहा हूं। भैया जो मैं रिजल्ट बता रहा हूं उसके लिए आपको एक्शन भी तो वैसे लेने पड़ेंगे जैसे मैं बता रहा हूं। तो अगर आप हस्बैंड फैमिली से हैं, प्रताड़ित हैं, आपके ऊपर फॉल्स केसेज हैं और आप सोचते हैं मैं कंफर्ट जोन में बैठ जाऊं, मैं एक परसेंट भी रिस्क ना लूं, मैं जरा सा भी एफर्ट ना करूं, कंफर्ट जोन में ही उनके ऊपर केस करूं और कंफर्ट जोन में मेरा केस चले, मेरे ऊपर कोई बात ना आए, लेकिन रिजल्ट मुझे सौ प्रतिशत मिले, तो भैया भूल जाओ आप, आपके लिए कुछ नहीं है। आप सीधा सीधा रिप्लाई फाइल करो और केसेस को लड़ते रहो दस साल बीस साल जितना भी लड़ना है। आप क्या कर सकते हैं, आपके क्या लीगल राइट है, वो सब चीजें देखनी और पढ़नी बंद करो, क्योंकि जब आपके बस का एग्जीक्यूशन ही नहीं है तो ये सब चीजें देख के या समझ के आप करोगे क्या? जब तक आपकी करनी आपका साथ नहीं देगी तब तक आपकी सोच किसी काम की नहीं। यानी जो आप सोचते हैं उसके साथ साथ आपके माइंड में थोड़ा सा ये होना चाहिए कि हाँ भाई अभी हम भी स्टैंड लेंगे। सामने वाले ने आपके ऊपर एफ आई आर कर दी, कई बार आप जाकर के देखते हो कोर्ट में मेडिकल भी लगा हुआ होता है और लड़की एक साल पहले आपके घर से गई थी, तमाम प्रकार के झूठ लिख रखे हैं, एक एक स्टेटमेंट की आपके पास एविडेंस है, उसके बावजूद वो नहीं डर रहे हैं, आपको पांच सौ हजार किलोमीटर दूर बुला रहे हैं। और आप अपनी तरफ से लीगल एक्शन लेने में जिसके आपको अधिकार हैं, जो आप कर सकते हैं, उसमें भी घबरा रहे हैं कि हम तो पुलिस कंप्लेंट ही रिसीव नहीं कराएंगे, हमें डर लगता है पुलिस से। भैया then no remedy for you. अगर आप ये सोच रहे हो मेरी पत्नी ने ऐसा किया, उसने ऐसा किया, वो चिल्लाई थी, उसने धमकी दी थी, उसने एक्सटॉर्शन किया था, मैं केस डाल दूंगा और उसमें कुछ पा लूंगा, नहीं पा सकते। जब तक रियलाइज होगा इतनी लेट हो जाएगी कि चीजें हाथ से निकल जाएंगी, पूरी जिंदगी लगे रहना इसमें, और या फिर उनके अनुसार उनकी नाजायज मांग को पूरी करना, तभी पीछा छूटेगा, दूसरा कोई तरीका नहीं है। दोस्तों जब अपनी पे आ जाती है, किसी आदमी को इतना ज्यादा वो किया जाता है, फिर महाभारत करनी पड़ती है, आर पार की लड़ाई करनी पड़ती है कि चलो ठीक है आप भी अपने अधिकारों को यूज करो, हम जो कर सकते हैं हम वो मैक्सिमम करेंगे, आप जो कर रहे हो तो कर ही रहे हो, और फिर देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। विदाउट दिस स्टैमिना अगर आप सोच रहे हो कि आप इन मैट्रिमोनियल केसेस से बाहर आ जाओगे तो नहीं आ सकते। ये एक लाइन में कंक्लूजन है। अब आप दस जगह जाओ, बीस जगह जाओ, जो मर्जी वो करो, जैसा मर्जी वो करो। भैया देखो बहुत सिंपल बात है, अगर कोई मेरे पास आ रहा है और मुझसे ये ओपिनियन ले रहा है कि सर मैं ये केस करना चाहता हूं और मेरे अकॉर्डिंग उस केस से आपको बेनिफिट नहीं मिलने वाला है, उस केस से कुछ होगा नहीं, बस केस फाइल हो जाएगा, तो मैं आपको मना कर दूंगा। ये मेरी आदत है, बहुत लोग जानते भी होंगे इस बात को। ये मेरी आदत है कि हम इस केस को फाइल नहीं करेंगे क्योंकि इस केस में कुछ होगा ही नहीं। आप अननेसेसरी के केस फाइल करो। अभी रिसेंटली मेरे पास एक मामला आया जहां पर लड़के वालों ने लड़की पर एक केस फाइल किया चार सौ छह का कि वो हमारे गहने वगैरह ले गई है और थोड़ा दो चार बातें और लिख दी और वो चल रहा है। कॉग्निजेंस तक कराना मुश्किल है, उस पर फर्क क्या आएगा?
इस प्रकार के केसेस करके आप न्याय लोगे। जब आप केस भी कर रहे हो, खुद आपका कहना है कि तीन चार महीने से हम उसकी हियरिंग्स भी झेल रहे हैं, अभी कॉग्निजेंस तक पहुंचने में तीन चार हियरिंग और लग जाएंगी, टाइम भी दे रहे हैं, पैसा भी लगा रहे हैं, फाइट भी कर रहे हैं, तो कुछ ढंग से करो ना। पहले सोचो विचारो कि आपको क्या करना चाहिए, उसके बाद करो। इस तरह की चीजें, इस तरह के छोटे छोटे केस जिनसे केवल आपके लिए एक नंबर ऑफ केस बढ़ रहा है बस, और कुछ नहीं होने वाला। तो केवल आप अपना बर्डन बढ़ा रहे हो और लास्ट में जब उसमें कुछ नहीं होगा तो केवल आप हंसी के पात्र बनेंगे, इसके अलावा कुछ नहीं होने वाला। सामने वाली पार्टी को और कॉन्फिडेंस मिलेगा, कर लिया केस, मिल गई शांति, उखाड़ लिया जो उखाड़ना था। ये कॉन्फिडेंस आप दूसरी पार्टी को दोगे। इससे अच्छा तो है फिर कुछ मत करो, सिंपली जो केस आपके ऊपर हुए हैं उन्हीं को लड़ते रहो, वो ज्यादा बेहतर है। तो दोस्तों मेरी कड़वी बातें हो सकता है कुछ लोगों को हर्ट भी की हो, कुछ लोगों को बुरा भी लगा हो, लेकिन इंटेंशन इसके पीछे किसी को हर्ट करने की नहीं है। इंटेंशन सिर्फ इतनी है कि आप लोगों को सही चीज बताई जाए, आप लोग अपने माइंड को सही तरीके से मेकअप कर सकें। अगर आप अपनी तरफ से कोई एक्शन लेना चाहते हैं उसके पहले आप अच्छे तरह से सोच विचार करें और एक्शन लेते वक्त अपने मन में कॉन्फिडेंस रखें कि हाँ भाई, हमें थोड़ा सा रिस्क लेना पड़ेगा, थोड़ा सा कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ेगा, तभी कोई चीज होगी, अदरवाइज कुछ नहीं हो सकता। तो यही इस वीडियो का उद्देश्य था। बाकी आप लोगों पे है आप इसे कैसे कंसिडर करते हैं। चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं। तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.